लंबे समय से प्रेटर नगरी नानी ताल को आवारक उत्तो और बंदरों के अतंक से निजात दिलाने के लिए धना पर दर्शन कर रहे दे भूमी करांतिकारी मोर्चे द्वारा पंत पार्क में आज पर दर्शन किया गया और राजसरकार के किलाब जम कर नारे बाजी की दे भूमी करांतिकारी मोर्चे के अधक्ष के अल आर्या ने का की वर्ष 2013 से लेकर 2017 तक नैनी ताल में कई लोगों पर अवारा पशों ने हमला किया है जिन में दो नने मासूमों की जान भी चली गई है किन्तु शासन और पर शासन के अधिकारी उश्तम नैले का हवाला देकर अवारा कुटों बंदरों के आतंक को रोगने में असमर्थता दिखा रहे है प्रेटर नगरी नैनी ताल को अवारा पशों से निजाद दिलाए जाने की मांग को लेकर आज अपर जिला दिकारी के माद्यम से प्रधान मंतरी और मानव संसादर मंतरी को पतर भेजा गया है साथी कड़ी चेतावनी देते हुए उतराखंड करांतिकारी मोर्चे के देख्ष ने कहा कि अगर उनकी जन समस्यों की मांगो पर एक माह के अंदर शासन और पर शासन दवारा कोई ठोस कदम नहीं उठाएगा तो उतराखंड करांतिकारी मोर्चे दवारा अनिश्चित कालीन धर्ना परदशन किया राएगा जिसकी संपूर्ण जिम्मेवार शासन पर शासन की होगी यहां पर अवारा कुत्तो और लंगूरू और बंदरू की आतंग से तीन मासुम बच्चों की मोत होगी जिसमें एक प्रियक्टाइक राजिस्तान से आये थे उनकी भी पुत्री की मिर्दू होगी राजिस्तान का जिसकी बेटी घुजरी थी उसने यहां पर यह कहा के गया कि दुबारा मैं आऊंगा और ना मैं सारे राजिस्तान में लोगों को इसको फैलाऊंगा कि यहां पर अवारा जानलोरों का आतंगे तो यह बड़ा दुर्वा गिये है हमने कई बार धरने प्रदेशन करके कितने सेकड़ों ग्यापन दे दिये हैं बिगद बरसों से तो इसमें उत्राकर्ण सरकार और जिला प्रसाशन बिल्कुल नाकाम रहा है हमने मजबूरन बिवस होकर के निर्णा लिया है कि हम आज जलुस के साथ में जिलादगारी नेंताल के माधियों से हम माज़े परधान मंत्री जी को और मानव संचाधन मंत्री मैंगा गाधी जी को ग्यापन दे रहे हैं अगामी 15 जन्वरी तक यदि हमारी मांग भारत सरकार के द्वारा मानव संचाधन मंत्री के द्वारा और राजी सरकार के द्वारा का स्युकार निकी गई तो अगामी 16 जन्वरी से फिर पुना हमको यही इसी परकार से जलुस और दर्ना प्रदेशन अनिसित कालिंग करना आज न्यूज के लिए नानी ताल से कांता पाल की रिबोट प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और देखी गई वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें